हेलो गाईज तो आज मैं आपके साथ हांडी चिकन शेयर करने वाली हूँ तो यहाँ पे हमने एक केजी बकरे का मटन लिया है और यहाँ पे अदरक लसन प्याज का मसाला और सभी गरम मसाले हम ऑईल में उस तरीके से चटकने देंगे जब अच्छे से चटक जाए तो बारी कटा हुआ प्याज डाल के उसे भी अच्छे से फ्राय होने देंगे और अब इसे चम्मत चलाते वे अच्छे से फ्राय कर लेंगे यहाँ पर हम हांडी मटन मिट्टी के हांडी में बनाने वाले बहुत ही टेस्टी बनके तियार होगा तो दीखिए अपर दस मिनिट हो चुके हैं प्याज लगबग अपना कलर चेंज कर चुका है अब इसमें डाल देंगे सूखे मसाले, हल्दी पोडर, लाल मिर्च पोडर, धनिया पोडर और नमक स्वात के अनुसार यह सब मसाले हमने लिए हैं तो अब देखिए प्याज लगबग अच्छे से फ्राय हो चुकी है अब यहाँ पे हमने मतन को अच्छे से वाश कर लिया है, वो सारा डाल देंगे, कच्छा ही डालना है और उपर से डाल देंगे अद्रक लसन पेस्ट और सारे सूखे मसाले इसमें हम एड़ कर देंगे और उपर से डाल देंगे हरी मिर्च और टमाटर बारिक कटा हुआ और देखिए इस तरीके से इसे मीडियम फ्लेम पे पकने देंगे और उपर नीचे कर देंगे अब ढख के इसे कम से कम हमने मीडियम फ्लेम पे 25 से 20 मिनिट हमें पकने देना है ये मीडियम फ्लेम पे काफी अच्छी बनेगी और मसाला भी अच्छे से भुन जाएगा मटन भी गल जाएगा तो देख सकते हैं मसाला तेल छोड़ चुका है और बहुत ही टेश्टी बनके रेडी हुई है तो अब इसे हम गैस पन चूले को कम कर देते हैं और देखी देखी सकते हैं आप हमने इसे कपड़े पे निकाल लिया हैं फिर भी ये खतक रही है तो हंडी कितनी गर्म है और बिल्कुल ये सर्फ करने लाइक रेडी ये उपर से छिड़क देंगे बारिक पिसव गरम मसाला और धनिया पत्ते